आईफा की चर्चा हर तराफ है वही इसके कई वीडियो तस्वीरे सोशल मीडिया पर छाही हुई है हाला कि इन में विक्की कौशल और सलमान खान की एक वीडियो ने खूप सुर्खिया बटोरी अबुधाबी में चल रहे आईफा में सलमान खान के बॉडि गार्ड्स ने कथे तौर पर विक्की कौशल को ठक्का दिया गया था जिसके चलते कई फैन सलमान खान तो कुछ विक्की कौशल को सपोर्ट कर रहे थे इसी बीच विक्की कौशल का रियक्सन शामने आया है इतना ही नहीं एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें दोनों स्टार्स एक दूसरी के गले लगते हुए दिखाई पढ़ रहे हैं एक्टर विक्की कौशल का कहना है कि हो सकता है कि चीजे वैसी ना हो जैसा की वीडियो में दिख रहा है और इसलिए इस बारे में बात करने का कोई मतलब नहीं है कई बार चीजों की बारे में बेकार की बखबख शुरू हो जाती है इसका कोई मतलब नहीं है चीजे वास्ताओं में वैसी नहीं है जैसी वे वीडियो में दिखती हैं इस बारे में बात करने का कोई मतलब नहीं है गौरतलब है कि एक दिन पहले सोशल मीडिया पर एक वीडियो सामने आया था जिसमें विक्की कौशल अपने फैंस के साथ सेलफी ले रहे थे तब ही सलमान खान की एंट्री होती है वहीं जब विक्की सलमान का आभी बादन करने के लिए उनके पास जाने की कोशिश करते हैं तो सुरक्षा कर्मी उन्हें धक्का देते हुए नजर आते हैं इस वीडियो में कई फैंस को नाराज कर दिया था अजर चाल अजर आते हैं झाल झाल झाल